हेलो एवरीवन, आज मैं बना रही हूँ आलू और आटे से बनने वाले quick स्नैक्स। एक मेजरिंग कप लेना है हमें गेहूँ का आटा, वन फोर्थ Cup maida, half teaspoon salt और टू टेबल स्पून हमें लेना है घी। यहाँ पर मैं शुद्ध देसी घी का यूज़ कर रही हूँ। घी डालने के बाद में आटे में अच्छे से मिक्स करेंगे इसे। इसे आटा थोड़ा सा एरी हो जाएगा और फिर मुट्ठी बाँध के देखिए, अगर मुट्ठी बन रही है तो इसका मतलब मोयन ठीक है, अगर कम लगे तो थोड़ा सा और ऐड कर लें। और इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक हमें टाइट सा डो बनाना है, जैसे हम पूड़ी का बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। और यहाँ पे मैंने केवल थ्री टेबल स्पून पानी का यूज़ किया है। तीन छोटे मैंने उबले हुए आलू लिए हैं और इसमें बाइंडिंग के लिए हमें डालना है थ्री टी स्पून cornflour. अच्छे से स्पून भर के डालनी है cornflour की। Half teaspoon salt, half teaspoon लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून धनिया powder, half teaspoon amchur powder और एक बारी कटी हरी मिर्च। तो ये हमारी फिलिंग तैयार हो गई। अच्छे से इसे मिक्स कर लें। और अब जो हमने आटा तैयार करके रखा है ना, इसे बस दो पार्ट में हमें डिवाइड करना है और इसकी हमें बनानी है दो रोटियाँ। तो बस थोड़ा सा ऑयल लगाकर या फिर सूखा आटा लगाकर इस तरीके से रोटी बना लें। बिल्कुल दो हमें बनानी है सेम साइज़ की और फिर एक रोटी के ऊपर रखेंगे हम अपनी फिलिंग और इसे हाथ से अच्छे तरीके से स्प्रेड कर दें। और फिर इसके ऊपर हम लगाएँगे दूसरी रोटी। इसे सेट कर लें चारों तरफ से इस तरीके से और फिर एक बार इसे फिर से बेलेंगे। तो बस बिल्कुल पतला सा हमें इसे बेल के तैयार करना है। यहाँ पर मैंने ना गेहूँ के आटे से बनाया है। अगर इसे और टेस्टी आपको बनाना है तो केवल मैदा से इसे बनाइए तो बिल्कुल समोसे वाला फ्लेवर आएगा इसमें। और मोयन के लिए हमेशा घी का यूज़ करें। घी से जब हम मोयन लगाते हैं ना, तो कोई भी मट्ठी वगैरह आप बनाओगे तो बहुत सॉफ्ट और क्रिस्पी बन के तैयार होगी। ऑयल से क्या होता है, थोड़ी सी कड़क सी हो जाती है ना। तो बस इस तरीके से हमें ये कट कर लेना है और थोड़ा सा इसको सेट भी कर लें इस तरीके से, हाथ से ना खींच के सेट कर लें। और फिर छोटे-छोटे हमें इसके स्क्वायर बनाने हैं। या फिर आप चाहें तो ऐसे ही स्क्वायर भी बना सकते हैं या फिर इस तरीके से शेप भी दे सकते हैं। तो बहुत सुंदर सा शेप बन के तैयार हुआ है। एक मैं आपको और दिखाती हूँ फिर से। बस इस तरीके से हमें बनाना है।
और इन्हें फ्राई करना है हमें बिल्कुल हाई फ्लेम पर। सारे बनके तैयार हो गए हैं और ऑयल भी अच्छे से गर्म हो गया है। तो गरम गरम ऑयल में ही हमें हाई फ्लेम पर इन्हें डीप फ्राई करना है। जब ये थोड़ा सा सिक जाएंगे, हल्का सा ब्राउन हो जाएगा, उसके बाद में फिर हम फ्लेम मीडियम कर देंगे। और मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा सेकें और थोड़ा सा लो भी कर सकते हैं आप, बिल्कुल हमें क्रिस्पी करना है क्योंकि जब हम धीमे धीमे आंच पे सेकेंगे ना तभी बिल्कुल क्रिस्पी बन के तैयार होगा। कलर बहुत अच्छा है, इसे मैं निकाल लेती हूँ। और जब हम दूसरा बैच तैयार करेंगे तो हमें फिर से फ्लेम हाई कर लेना है। हाई फ्लेम पर फिर से आप इसे सेकें और जब थोड़ा सा ब्राउन कलर आ जाए फिर उसे लो टू मीडियम रखें और क्रिस्पी होने तक इन्हें डीप फ्राई करें। सभी बनके तैयार हो गए हैं। और स्नैक्स तो बिना चाय के अधूरे हैं ना, तो फिर हरी वाली chutney के साथ में और चाय के साथ में इंजॉय करें। फिर मिलते हैं। Thank you.